बाय। सब जानना चाहते हैं। मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
कोरोना संक्रमण की रफ्तार देश में एक बार फिर तेज हो गई है। नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बारे में अभी तक पूरी जानकारी नहीं होने के कारण खौफ कुछ ज्यादा ही है। पिछली बार का मंजर शायद ही कोई भूला होगा। पूरी दुनिया ठप हो गई थी, कोई ऐसा क्षेत्र नहीं बचा था जो दायरे में ना आया हो। लेकिन इस श्रृंखला में हम बात कर रहे हैं शिक्षा की। लगभग 17 महीनों यानी करीब 500 दिनों तक शिक्षा संस्थानों पर ताले लटके रहे। अब आंकड़े फिर बढ़ रहे हैं, रफ्तार पहले से कई गुना ज्यादा तेज है।
अगर सिर्फ Nagpur जिले की बात करें तो नए साल में यहाँ पहली जनवरी को चौपन नए पॉजिटिव मिले थे। अगले दिन 2 जनवरी को आंकड़ा 90 पर जा पहुंचा। 3 जनवरी को एक और लंबी छलांग के साथ संक्रमितों का आंकड़ा 133 हो गया। 4 जनवरी को एक सौ चौरानवे संक्रमितों की संख्या देख प्रशासन के पसीने छूट गए। 5 जनवरी को 350 नए संक्रमितों ने बोलती बंद कर दी है, क्योंकि एक्टिव मरीजों की संख्या भी उसी रफ्तार से साथ दे रही है। पहली जनवरी को 321, 2 जनवरी को 406, 3 जनवरी को 526 और 4 जनवरी को सक्रिय मरीज छह सौ छियानवे हो गए हैं। इसलिए फिर से बंदी की चर्चा होने लगी है। अगर फिर स्कूलों पर ताले लगे तो पढ़ाई चौपट हो जाएगी।
पहले और दूसरे दौर में ही कोरोना ने बच्चों की शिक्षा को बुरी तरह प्रभावित किया था। पहली लहर के दौरान जान बचाने की फिक्र ज्यादा थी, इसलिए शिक्षा में आई गिरावट की तरफ ध्यान ही नहीं गया। दूसरी लहर में डर इतना रहा कि पढ़ाई के स्थान पर बच्चों को महफूज रखने की चिंता सताती रही। कहर थमा तो लड़खड़ाती व्यवस्था पटरी पर लौटने लगी। स्कूल कॉलेज भी खोल दिए गए। बच्चों को खुश देख अभिभावक पढ़ाई के लिए डांट फटकार लगाना भूल गए। मगर अब तीसरी लहर की बातें की जा रही है। जाहिर है कि पढ़ाई पर असर पड़ेगा, पर कितना ये बता पाना तो संभव नहीं। लेकिन पिछली बार जब देश के प्राथमिक और माध्यमिक स्कूल 17 महीनों यानी करीब 500 दिनों से बंद रहे तो कुछ साधन संपन्न बच्चे ही पढ़ाई जारी रख पाए। गरीब तबकों के अधिकांश बच्चे न केवल पढ़ाई से कट गए, बल्कि स्कूल बंद होने के कारण मिड डे मील से भी वंचित हो गए, जिसका उनके पोषण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा।
पंद्रह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में गरीब परिवारों के 1400 बच्चों पर किया गया हालिया सर्वेक्षण बताता है कि कोरोना काल में पढ़ाई पटरी से ऐसी उतरी कि भरपाई में काफी दिक्कतें आ रही है। Lockdown emergency report on school education नामक सर्वेक्षण के अनुसार पिछले डेढ़ साल में स्कूल बंद होने से ग्रामीण क्षेत्रों के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे पढ़ाई से काफी दूर रहे। सर्वेक्षण के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में केवल 8 प्रतिशत बच्चे नियमित ऑनलाइन पढ़ाई कर पाए तो सैंतीस प्रतिशत बच्चे बिल्कुल नहीं पढ़ पाए और करीब 50 प्रतिशत बच्चे कुछ शब्दों से अधिक नहीं पढ़ पाए। अगस्त में किए गए सर्वेक्षण के समय ग्रामीण क्षेत्रों के 28 प्रतिशत बच्चे नियमित पढ़ाई कर पा रहे थे। शहरी क्षेत्रों के बच्चों की पढ़ाई ग्रामीण क्षेत्रों के मुकाबले थोड़ा बेहतर रही। शहरी क्षेत्रों में 24 प्रतिशत बच्चे नियमित ऑनलाइन पढ़ाई करते रहे। वहीं ग्रामीण इलाकों में पिछड़े बच्चों की पढ़ाई की स्थिति सबसे चिंताजनक रही।
बच्चों के अधिकांश माता-पिता ने माना कि लॉकडाउन के कारण उनके बच्चों की पढ़ने लिखने की क्षमता कम हो गई है। शहरी क्षेत्रों के छिहत्तर प्रतिशत और ग्रामीण क्षेत्रों के पचहत्तर प्रतिशत अभिभावकों ने इस सच को स्वीकार किया है। सर्वेक्षण के अनुसार ऑनलाइन पढ़ाई न हो पाने का एक कारण स्मार्टफोन न होना है। हालांकि जिन परिवारों में स्मार्टफोन है वहां भी पढ़ाई की स्थिति में उल्लेखनीय सुधार देखने को नहीं मिला। शहरी क्षेत्रों के जिन घरों में स्मार्टफोन है वहां केवल इकतीस प्रतिशत बच्चे ही नियमित पढ़ाई कर पाए। ग्रामीण घरों में स्मार्टफोन वाले घरों में पंद्रह प्रतिशत बच्चे की नियमित पढ़ाई जारी रख पाए। दरअसल घरों के स्मार्टफोन का इस्तेमाल मुख्य रूप से काम करने वाले वयस्क ही कर रहे हैं। इसी कारण ये स्मार्टफोन पढ़ाई करने वाले बच्चों को नहीं मिल पाता। केवल नौ प्रतिशत बच्चों के पास ही अपना स्मार्टफोन उपलब्ध था। ऑनलाइन पढ़ाई न हो पाने का अन्य कारण था नेटवर्क की दिक्कत और डाटा के लिए पैसों का अभाव। ग्रामीण क्षेत्रों में पढ़ाई न होने पाने का एक प्रमुख कारण ये भी था कि स्कूल ऑनलाइन सामग्री नहीं भेज रहे हैं और जो स्कूल अगर भेज रहे हैं अभिभावकों को उसकी जानकारी नहीं है।
सर्वेक्षण के अनुसार मार्च 2020 में 20 प्रतिशत बच्चे प्राइवेट स्कूलों में पढ़ रहे थे। लॉकडाउन के दौरान बहुत से प्राइवेट स्कूलों ने ऑनलाइन कक्षाएं शुरू कर दी और फीस लेना जारी रखा। गरीब अभिभावक फीस आदि देने के इच्छुक नहीं थे क्योंकि उनकी आय प्रभावित हो रही थी और ऑनलाइन पढ़ाई से वे संतुष्ट भी नहीं थे। इसी कारण सर्वेक्षण में शामिल 26 प्रतिशत बच्चों का दाखिला प्राइवेट से सरकारी स्कूल में करवा दिया गया। सर्वेक्षण करने वालों को ऐसे बहुत से अभिभावक मिले जिन्होंने शिकायत की कि प्राइवेट स्कूल ट्रांसफर सर्टिफिकेट देने से पहले पूरी फीस जमा करने का दबाव बना रहे थे।
लॉकडाउन की वजह से बच्चों की शिक्षा से जुड़े नुकसान का आकलन करने के लिए अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय द्वारा की गई एक फील्ड स्टडी में पाया गया कि कोरोना के बीच स्कूल बंद होने से बच्चों ने पिछली कक्षाओं में जो सीखा था वो उसे भी भूलने लगे हैं। इसकी वजह से वर्तमान सत्र की कक्षाओं में उन्हें सीखने में दिक्कत आ रही है। इसका सबसे ज्यादा असर दूसरी और तीसरी कक्षा के विद्यार्थियों में देखने को मिल रहा है।
पढ़ाई में गैप आने की वजह से उनमें अभी भी वो तेजी देखने को नहीं मिल रही है। लॉकडाउन के दौरान ऑनलाइन क्लास का ठीक से न चल पाना, इंटरनेट और मोबाइल जैसी सुविधाओं का न होना और पढ़ाई के प्रति अरुचि ने बच्चों को शिक्षा के लिहाज से पीछे धकेल दिया है। हाल ये है कि उन्हें भाषा और गणित में सबसे ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। अब अगर पढ़ाई में व्यवधान आया तो निसंदेह बच्चों की पढ़ाई बुरी तरह प्रभावित होगी।
जी हां, सर्वे में पाया गया कि चौपन प्रतिशत छात्रों की मौखिक अभिव्यक्ति प्रभावित हुई है, बयालीस प्रतिशत छात्रों की पढ़ने की क्षमता प्रभावित हुई है, चालीस प्रतिशत छात्रों की भाषा लेखन क्षमता प्रभावित हुई है, बयासी प्रतिशत छात्र पिछली कक्षाओं में सीखे गए गणित के सबक को भूल गए हैं।
हालांकि कोविड 19 महामारी का चेहरा बच्चे नहीं है, लेकिन कोविड संकट के चलते पड़े सामाजिक आर्थिक प्रभाव के चलते बच्चों पर भी इसके दुष्प्रभाव का खतरा मंडरा रहा है। कोविड 19 के अप्रत्यक्ष दुष्प्रभावों का बच्चों को पूरी जिंदगी पर असर पड़ने वाला है। इसमें खराब खान पान और स्कूल बंद होने और स्वास्थ्य सेवाओं पर दबाव के चलते बच्चों के सामाजिक रूप से अलग थलग पड़ने के चलते उनकी दिमागी सेहत पर पड़ने वाला बुरा असर शामिल है। कोविड 19 के चलते खाद्य श्रृंखलाओं में पड़ी बाधा और उसके चलते पोषण और सेहत से जुड़ी सेवाओं के प्रभावित होने का पोषण पर कई तरह से असर पड़ा है। लेकिन ये बुरे प्रभाव सामान्य रूप से भी सभी वर्गों पर नहीं पड़े हैं। गरीब और कमजोर तबके के लोगों पर इनका सबसे ज्यादा बुरा असर पड़ा है।
इस महामारी ने बच्चों को बहुआयामी मुफलिसी की दलदल में धकेल दिया है। कई बच्चे शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं में महरूम हो गए हैं। अनेक ऐसे भी हैं जिनके पास रहने के ठिकाने, साफ सफाई, साफ पानी और पोषण की सुविधाएं नहीं हैं। डिजिटल सुविधा वाले बच्चों के बीच बढ़ते फासले के चलते बहुत से बच्चे दुरुस्त शिक्षा की सुविधा से भी वंचित रह गए हैं। इन सबके पोषण पर कई तरह से असर पड़ा है। स्कूल बंद होने से बच्चे स्कूल में मिलने वाले पोषाहार से वंचित रह गए हैं। इसी तरह बच्चों की खेलकूद और दौड़-भाग की गतिविधियों में कमी आने, अच्छा खाना न मिलने और दिनचर्या में उठापटक के चलते बच्चों के बीच मोटापे की समस्या भी बहुत बढ़ गई है। इस महामारी ने बहुत से बच्चों को नियमित रूप से लगने वाले टीकों से भी महरूम कर दिया है।
कोविड महामारी के व्यापक प्रसार ने एक तरफ तो बच्चों के हिंसा का शिकार होने का जोखिम बढ़ा दिया है, वहीं दूसरी तरफ वो अपने सेहतमंद विकास के लिए जरूरी अहम सहयोगी सेवाओं से भी वंचित हो गए हैं। चूंकि बच्चे मौसमी खांसी, बुखार और सर्दी के लिए जिम्मेदार कोरोना वायरस के ज्यादा शिकार होते हैं, इससे शायद सार्स कोरोना वायरस दो के प्रति उनके अंदर इम्यूनिटी पैदा हो जाती है। फिर भी बच्चे कोविड 19 के बुरे असर से पूरी तरह से महफूज नहीं है।
वैसे तो बच्चे इस वायरस के सुपर स्प्रेडर नहीं हैं, लेकिन अब जबकि कोरोना वायरस के नए नए रूप सामने आ रहे हैं और बड़ों को वैक्सीन लग रही है, तो समाज में कई इम्यूनिटी के लिए बच्चों को कोरोना वायरस का टीका लगाना फायदेमंद हो सकता है।
यूनिसेफ की एक हालिया रिपोर्ट ने अनुमान लगाया था कि बच्चे अगर स्कूल से एक महीने दूर रहते हैं तो उनकी दो महीने की ऑफलाइन पढ़ाई का नुकसान होता है। आधुनिक तकनीकी की मदद से ऑनलाइन कक्षाओं को बच्चों तक ले जाने की कोशिश की गई है, लेकिन स्कूल में कक्षा में बैठकर पढ़ने की तुलना में ऑनलाइन क्लास उतनी प्रभावी नहीं होती है, खासतौर से प्राइमरी कक्षाओं में। बहुत से परिवारों के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो बच्चों को पढ़ाने के लिए स्मार्टफोन खरीद सके। इन कारणों से वो डिजिटल माध्यम से बच्चों को पढ़ा नहीं सकते हैं। ग्रामीण ही नहीं, शहरी क्षेत्रों में रहने वाले आधे से ज़्यादा बच्चों के पास भी इंटरनेट की सुविधा नहीं है। कोविड 19 के चलते ऑफलाइन कक्षाएं बंद होने का दूर दराज के इलाकों में रहने वाले बच्चों पर सबसे बुरा असर पड़ा है।
अगर हम उन तमाम रिसर्च के आधार पर फायदों और नुकसान का आकलन करें जिन्हें कोविड 19 के बच्चों पर दुष्प्रभाव, टीकों के असरदार होने और स्कूल न जाने के सामाजिक और जज्बाती असर की समीक्षा के लिए किया गया है, तो ऐसा लगता है कि अब चरणबद्ध तरीके से स्कूल खोलने का फैसला बिल्कुल उचित है। लेकिन इस बात का जरा सा भी संकेत मिलता है कि संक्रमित मामलों की संख्या बढ़ रही है, तो स्कूलों को हालात सुधारने तक फौरन बंद करना होगा। अंतिम मगर सबसे अहम बात यह है कि जबकि हम इस संकट से पार पाने की कोशिश कर रहे हैं, तो स्कूलों को चाहिए कि वो तमाम पैमानों पर खुद में सुधार लाने की कोशिश करें। इनमें मूलभूत ढांचे में सुधार से लेकर तकनीक के इस्तेमाल तक सभी कदम शामिल हैं। बहरहाल कोरोना की गति तेज है, तेज रफ्तार हमारी भी है, लेकिन इस समानांतर गति में विरोधाभास है, लड़खड़ाने का डर है, इसलिए सतर्कता बेहद जरूरी है। सरकार अभी निष्कर्ष पर नहीं पहुंची है, इसलिए और सावधान रहने की जरूरत है। जान है तो जहान है, हिफाजत से रहे, सलामत रहे। एक और ज्वलंत को लेकर फिर मिलेंगे, तब तक बने रहे हमारे साथ।